तो जमाइका का प्रधानमंत्री, उनका नाम थोड़ा कठिन है एंड्रयू होलनेस उनका नाम है जहाँ तक मेरी जानकारी है। जमाइका के प्रधानमंत्री जो हैं वो भारत की यात्रा पर थे और उन्होंने जो है भारत की नई संसद भवन को भी देखा और उन्होंने ये माना कि जो है जमाइका में भी जो है, जमाइका में भी जो है वो आ, अपना नया संसद भवन बनाना चाहते हैं और इसके लिए जो है उनकी ये यात्रा जो है संसद भवन की, नए संसद भवन की, ये काफ़ी उनको आ, उनको काफ़ी उनको आइडियाज़ मिले, काफ़ी उनको समझ में आई चीज़ कि कोई संसद भवन बनाने के लिए जो है क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं, है ना? किन किन चीज़ों का ध्यान रखा गया भारत में और उस हिसाब से जो है उनको काफ़ी मदद मिलेगी अपनी संसद भवन बनाने के लिए। तो जमाइका के प्रधानमंत्री जो हैं वो भारत की यात्रा पर हैं, उनको और, और काफ़ी जयशंकर साहब से लेकर के पीएम मोदी से उनकी मुलाकात हुई और काफ़ी जो है बातचीत हुई। इसके बाद जो है एक और वीडियो सामने आया जिसमें कि जो है वो दिल्ली के एक फूल फूल विक्रेता के यहाँ गए और वहाँ पर जो है यूपीआई की मदद से जो है उन्होंने खरीदी की, है ना? तो मैंने फूल खरीदे और उसके बाद में जो पेमेंट जो है वो मोबाइल पेमेंट से उन्होंने किया। भारत में इन दिनों जो भी बाहर से आता है और ख़ास तौर से जो जो आ, कम आमदनी वाले देश हैं, है ना, जब भी वो वहाँ का कोई नेता आता है, वहाँ का कोई बड़ा आदमी आता है, तो भारत की एक कोशिश होती है कि उसको जो है प्रैक्टिकली मोबाइल पेमेंट का जो है एक डेमोन्स्ट्रेशन दिखाया जाए। उसको दिल्ली के किसी दुकान में ले जाते हैं और वहाँ पर जो है उसको कहते हैं कि आप कुछ भी खरीदिए और जो है पेमेंट आप इस तरह से कीजिए क्यूआर कोड देख करके, है ना? और काफ़ी प्रभावित होते हैं वो। और ये ये मामला सिर्फ़ ऐसा नहीं है कि जो कमज़ोर देश हैं, जो कम आमदनी वाले देश हैं, बल्कि इवन ऑस्ट्रेलिया के विदेश, ऑस्ट्रेलिया के जो डिफेंस मिनिस्टर थे आ, उनका नाम मार्ल्स ऐसा कुछ नाम था उनका, तो वो भी जो है दिल्ली में उनको घुमाया गया और दिल्ली में जो है वो कहीं जूस पी रहे थे और जूस के जूस पीने के बाद में जो पेमेंट उन्होंने किया तो उन्होंने जो है वही जो मोबाइल पेमेंट किया था। और इसके अलावा भी जो है जो बहुराष्ट्रीय संगठन है वहाँ पर भी जो है भारत अपनी डिजिटल डिप्लोमेसी या यूपीआई पेमेंट सिस्टम को काफ़ी जो है मजबूती से जो है सामने रखता है कि ये जो है काफ़ी एक ऐसी चीज़ है जो कि हर देश में होनी चाहिए। अब सवाल ये उठता है कि इसके पीछे वजह क्या है, इसके पीछे वजह क्या है, है ना? भारत सरकार जो है मोबाइल से पेमेंट करने की बात को जो है इतना तरजीह क्यों दे रही है? भारत सरकार जो है बहुत बड़ी एक सरकार है, कितने बड़े देश में आप एक सरकार चला रहे हैं, है ना? कोई भी बाहर से आया नेता उसको किसी लोकल दुकान पे ले जाना और उसके बाद में जो है आ, उसके बाद में जो है उसको मोबाइल से पेमेंट करवाना, ये इससे क्या हासिल करना चाहती है भारत सरकार?
है ना? इवन जर्मनी की जो विदेश मंत्री हैं एनाना एनालेना बेयरबॉक, उन्होंने भी टिप्पणी की थी अभी हाल में जब जर्मनी में विदेश मंत्री गए हुए थे तो उन्होंने भी जो है बात बात में ये टिप्पणी की कि दिल्ली में जिस तरह से हमने देखा कि क्यूआर कोड लगे होते हैं और आप छोटी बड़ी कोई भी चीज़ खरीदें और आप मोबाइल पेमेंट करके आप निकल जाएँ, जर्मनी में ये चीज़ें असंभव लगती हैं, ये बात उन्होंने कही ऑन रिकॉर्ड। तो कहने का मतलब ये है कि मोबाइल से पेमेंट करना है जो है जो ऐप्स बने हुए हैं और जो क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप है, यानी कि आप फ़ोन पे से पेटीएम में कर सकते हैं, पेटीएम से फ़ोन पे में कर सकते हैं और पेटीएम और फ़ोन पे से जो है आप किसी तीसरे में आप कर सकते हैं, है ना, गूगल पे में कर सकते हैं, जी पे में। तो ये जो मामला है इसको लेकर के क्या मामला है? क्या ये एक एक मीडिया को दिखाने के लिए सब किया जाता है? क्या ये जो है मतलब भारत इसको क्यों क्यों ज़ोर दे रहा है? भारत इस पर क्यों तरजीह दे रहा है? है ना? भारत इसको क्यों जो है प्रमोट करने में लगा हुआ है? इसको समझने के लिए जो है हम लोगों को ये जानना चाहिए कि मतलब जो मुझे समझ में आई बात वो ये थी कि भारत एक्चुअली में चाहता है कि भारत जो है एक बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बने, एक उत्पादन का बड़ा गढ़ बन जाए। उत्पादन का बड़ा गढ़ बन जाएँगे तो आपके देश के भीतर जो है, जैसे मान लीजिए अभी सरकार जो है आ, कई राज्यों में जो है महिलाओं को हज़ार रुपया, बारह सौ रुपया, पंद्रह सौ रुपया, दो हज़ार रुपया दे रही है। ज़ाहिर सी बात है कि जब वो महिलाएँ जब मार्केट में जाएँगी तो वो कुछ खरीदारी करेंगी। बेहतर होगा कि जब वो देश में बनी चीज़ें होंगी, देश में बनी चीज़ें होंगी वही खरीदेंगी तो कंपनी का फ़ायदा होगा। तो घुमा फिरा करके जो है वो पैसा जो आप दे रहे हैं उससे आप आपको वोट तो मिल जा रहा है, लेकिन वो पैसा जो है वो देश में ही कहीं खर्च हो रहा है और देश की ही किसी कंपनी को उससे फ़ायदा हो रहा है, है ना? तो एक तो बात ये हो गई। दूसरा मामला ये है कि जो डिजिटल पेमेंट्स है, यानी मोबाइल के थ्रू जो पेमेंट होता है, वो एक नंबर में आता है, वो एक नंबर पेमेंट में आता है, वो ट्रैक किया जा सकता है और वो ऑन रिकॉर्ड होता है। तो भारत एक्चुअली में जो है दुनिया के बहुत सारे जो गरीब देश हैं, दुनिया के बहुत सारे जो पीड़ित देश हैं, दुनिया के बहुत सारे जो कम आमदनी वाले देश हैं, उनको ये संदेश देना चाहता है कि आप भी जो हैं अपना ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांजैक्शन जो है वो एक नंबर में लाइए, उससे जो है सरकार के पास पैसा ज़्यादा आएगा, टैक्स ज़्यादा आएगा और उसके बाद जो है आप अपने देश में जो है आपकी जो खरीदारी की क्षमता है वो बढ़ जाएगी। आपके देश में आप खर्च ज़्यादा कर पाएँगे और आपको कर्ज देने की ज़रूरत कम पड़ेगी और आप चीन पर निर्भर कम रहेंगे या अमेरिका पर निर्भर कम रहेंगे। और भारत ऐसा कर करके जो है अपनी कंपनियों के उत्पाद को वहाँ पर बेचना चाहता है, है ना?
मुद्दा कुछ इसी प्रकार का है कि भाई पहले जो है सरकार कहेगी जो जो जितने भी सब अफ्रीका के देश हैं मान लीजिए या पश्चिम एशिया के देश हैं तो वहाँ पर क्या है कि जो है वो बहुत सारा काम जो है वो दो नंबर में होता है या स्मगलिंग में होता है या इस तरह की बातें होती हैं। सरकार के पास पैसा पहुँच पहुँच नहीं पाता है। तो जो डिजिटल पेमेंट सिस्टम है उसको दिखा करके, उसको डेमोन्स्ट्रेट करके जो है और उसके फ़ायदे बता करके भारत सरकार ये कोशिश कर रही है कि इन सारे देशों को जो है हम जो है डिजिटल पेमेंट सर्विस में जोड़ें और उसके बाद जो है इनको जो है, चूँकि ये छोटे देश हैं और ज़्यादा विकसित भी नहीं है तो इनको अपनी ज़रूरत का सामान जो चाहिए होगा वो डिजिटल पेमेंट करके आसानी से भारत से मिल जाएगा, है ना? और होगा ये कि इस तरह से भारत अपना जो एक बेस है, अपना अपना मैन्युफैक्चरिंग बेस उसने घर में बनाया और जो अपना कंज्यूमर बेस है वो काफ़ी बढ़ा पाएगा। इसका फ़ायदा जो है उन देशों को भी मिलेगा क्योंकि वहाँ की सरकारों को भी पैसा रहेगा, उन सरकारों को भी जो है सस्ती दर पे जो है चीज़ें मिल जाएँगी, उन देशों को भी जो है भरोसेमंद सप्लाई लाइन मिल जाएगी, जो सब चीज़ें अभी नहीं है। जैसे पाकिस्तान और पाकिस्तान और ईरान है, दोनों पड़ोसी देश हैं, तो सीमा के इस पार से उस पार जो है व्यापार तो होना चाहिए, लेकिन व्यापार होता नहीं है क्योंकि जो है हम ईरान पर जो है कई तरह के प्रतिबंध लगे हुए हैं और पाकिस्तान जो है वो पूरी तरह से निर्भर है अमेरिका पर और आईएमएफ के लोन पर। तो इसलिए जो है पाकिस्तान की कोई हिम्मत नहीं है कि वो अमेरिका की बात को टाल दे, है ना? तो इसलिए जो है पाकिस्तान और ईरान के बीच में एक नंबर में व्यापार नहीं होता है। लेकिन व्यापार नहीं होता है ये कहना सही है क्या? नहीं, व्यापार होता है, लेकिन वो सब दो नंबर में होता है, स्मगलिंग में होता है, स्मगलिंग रैकेट्स चलते हैं, स्मगलिंग के नेटवर्क चलते हैं। तो कोरोना के टाइम में और जब जब युद्ध चल रहा है उस समय जो है जो तेल का जो खपत है पाकिस्तान में वो कहाँ से हो रहा था? वो यहीं से जो स्मगलिंग का नेटवर्क है वहीं से हो रहा था, है ना? तो इसलिए जो है ऐसा अगर कोई अगर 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 सौ डॉलर सौ डॉलर के ऊपर चला जाए तेल तो पाकिस्तान कहाँ से खरीद पाएगा? नहीं खरीद पाएगा, है ना? अपनी ज़रूरत का तेल वो नहीं खरीद पाएगा। तो इसीलिए जो है जो स्मगलिंग नेट नेटवर्क्स हैं वो जो है सस्ते में जो है या कच्चे में यहाँ वहाँ से तेल खरीद करके उपलब्ध कराते हैं मार्केट को और उस तरह से जो है व्यवस्था चलती है। लेकिन सरकारें कमज़ोर होती होती जाती हैं। पाकिस्तान के केस में बिल्कुल ठीक है, पाकिस्तान के केस में अगर सेना और आईएसआई और सरकार के हाथ में पैसा नहीं है तो ये अच्छी बात है। लेकिन जो बाकी जो दुनिया है, बाकी जो दुनिया गरीब देश हैं, जहाँ पर कि भारत अपना व्यापार जमाना चाह रहा है, जहाँ पर कि जो है भारत चाह रहा है कि वहाँ पर सरकारों के पास जो है पैसा रहे, सरकारों के पास पैसा रहेगा तो वो सड़क और मेट्रो और इस तरह की चीज़ें बनाएँगी, उसके ठेके भी जो है भारत को मिलेंगे और भारत में जो उत्पादन होगा बड़े पैमाने पर उसका भी जो है लाभ माने उसको भी जो है सस्ते दर पर वहाँ पर हम दे सकते हैं, बेच सकते हैं, है ना? तो ये जो है कहीं ना कहीं मंशा है, इसलिए जो है जो बाहर से आता है, जो भी मेहमान आता है, जो भी बड़ा राजनीतिज्ञ आता है, कोई बड़ा ब्यूरोक्रेट आता है या कोई बड़ा सेलिब्रिटी आता है, तो उसको जो है भारत के किसी दिल्ली में किसी लोकल दुकान पर या या इवन जो फ्रांस के राष्ट्रपति थे थे नहीं अभी हैं इमानुअल मैक्रोन, वो जयपुर की यात्रा पर थे, राजस्थान की यात्रा पर थे तो वहाँ पर भी जो चाय उन्होंने पी जब वो शाम को जो है दोनों निकले साथ में तो जयपुर की दुकानों में कहीं घूम रहे थे और वहाँ पर जो है उन्होंने चाय पी और चाय पीने के बाद में जो है जो मोबाइल पेमेंट जो है वो मैक्रॉन को दिखाया गया। तो तो कह, और वहाँ पर यूपीआई स्वीकार है, फ्रांस में जो है यूपीआई स्वीकार है, मतलब कि यूपीआई के ज़रिए पेमेंट कर सकते हैं आप। तो एफिल टावर पे आप गए हैं अपने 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 नए पति या नए पत्नी के साथ और वहाँ पर जाकर कुछ खरीदारी करना चाहते हैं तो वहाँ पर यूपीआई के ज़रिए आप पेमेंट कर सकते हैं। तो कहने का मेरा मतलब यही है कि इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि ये कोई हल्की चीज़ नहीं है कि जो है आपने कोई नई चीज़ ईजाद की है और आप जो है बस मैंने कोई बंदर का नाच दिखा रहे हैं, ऐसा नहीं है, है ना? कोई बंदर का नाच नहीं दिखाया जा रहा है। इसके पीछे बहुत व्यापक रणनीति है कि भारत को जो है उत्पादन का एक बड़ा बड़ा केंद्र बनाना है, लेकिन दुनिया भर में हमारा माल जाए, दुनिया भर में हमारा जो सामान है, हमारा जो उत्पादन का जो सामान है वो बिके और हमारे पास जो है वो विदेशी मुद्रा जमा हो, उसके लिए हमको क्या करने पड़, करना पड़ेगा? उसके लिए इन सरकारों को मज़बूत करना पड़ेगा, इन सरकारों को गवर्नेंस सिखाना पड़ेगा। तो गवर्नेंस का जो पहला है मुद्दा यही है कि सरकारों के पास पैसा रहना चाहिए, सरकारों को जो है ये सुनिश्चित करना होगा कि जो है उनके पास पैसा रहे और एक नंबर में ट्रांजैक्शन होगा तो जो टैक्स जो भी लागू है वो टैक्स को वसूल पाएँगे। वो टैक्स वसूलेंगे तो सरकारों के पास पैसा आएगा, सरकारों के पास पैसा आएगा तो सड़क और सड़क और बिजली घर और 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 मेट्रो ट्रेन मेट्रो ट्रेन चला पाएँगे। तो इसीलिए जो भारत में जो बन रहे जो जो मेट्रो के कोच हैं, जो वंदे भारत के कोच हैं, वो वहाँ बिकेंगे, है ना। फिर जो बात आएगी कि भाई सरकार के पास वहाँ वहाँ की सरकारों के पास पैसा है तो वो बिजली घर बनाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि वहाँ पर जो है जो सस्ती सोलर सोलर बिजली हो, बायोगैस के वो हो, तो भारत वो मुहैया करा सकता है। इसके अलावा जो है बांग्लादेश में जैसे कि रूपपुर में जो है एक न्यूक्लियर प्लांट बन रहा है जो कि भारत और रूस मिलकर बना रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ों को कर पाने की क्षमता और भारत अपना जो अपना जो एक जो व्यापार के नाम पर और अपने असर के नाम पर जो है जो जो अपना असर को फैलाना चाहता है, अपने प्रभाव को बढ़ाना चाहता है, उसका एक बहुत उस रणनीति का एक बहुत बड़ा एक ये एक कंपोनेंट है। तो इसको इस रूप में देखना चाहिए। तो अगली बार जो है जब किसी नेता को आप देखें कि वो दिल्ली की दुकान में जो है वो क्यूआर कोड से कुछ खरीद रहा हो, तो ये मान के चलें कि भारत सरकार की बड़ी रणनीति का हिस्सा है वो पीआर एक्सरसाइज। वो पीआर एक्सरसाइज तो है, लेकिन भारत सरकार की एक बहुत बड़ी रणनीति का जो है वो हिस्सा है और वो भारत को एक ग्लोबल पावर बनाने का, भारत को एक महाशक्ति बनाने के पीछे उसका ये एक उसका उसका एक एक बहुत बड़ा एक ये है, मतलब क्या कहना चाहिए, आ, वो रणनीति का हिस्सा है, है ना। तो आ, इस बात को ध्यान में रखिए और आ, जो है ये भी अप्रिशिएट कीजिए कि चौदह के बाद जो है कम से कम कोई सरकार है जो भारत में जो है बना करके दुनिया भर में बेचना चाहती है और दुनिया को अपने ऊपर निर्भर कराना चाहती है, ऐसी कोई सरकार है। नहीं तो पहले जो है, पहले की सरकारें जो हैं वो जो है दुनिया भर को, दुनिया भर पर निर्भर रहना चाहती थी, भारत में कुछ बनाना नहीं चाहती थी और भारत के लोगों को जो है जो कैसे इस्तेमाल करना है तो उनके पास यही उपाय था कि उनको जो है कहीं तालाब सौंदर्यीकरण में लगा देना है, वहाँ पर जो है एक तसले में मिट्टी इकट्ठी होगी और कोई औरत आएगी उसको अपने सर पर उठा करके ले जाकर और फेंक देगी मिट्टी और सौ दिन का रोज़गार का जो है वादा किया गया था। तो वो भी एक सरकार थी और ये भी एक सरकार है।